A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। शिक्षक बहाली की प्रक्रियाओं को लेकर एक बड़ा अपडेट। जी हाँ दोस्तों, टीचर की नई रिक्रूटमेंट निकाली गई है। लगभग पंद्रह हजार पदों की ये वैकेंसी है, जिसके लिए आप भी आवेदन कर सकते हैं अगर आप इसके लिए योग्य हैं तो। योग्यता क्या है और किस विभाग में किस सब्जेक्ट से कौन कितनी वैकेंसी निकाली गई है, इन सब का विवरण देंगे इस वीडियो के माध्यम से, संपूर्ण विश्लेषण करेंगे। लास्ट डेट भी बताएंगे कब तक आपको आवेदन करना है, लास्ट डेट कब तक है, और इसका फीस आपको बता दें कि जो भी जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट है साढ़े सात सौ रुपये फीस लग रहा है यहाँ पे फॉर्म भरने का। तो बीएड करने वालों के लिए तो सुनहरा अवसर है ही, लेकिन यहाँ पे और कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं जिसके रिगार्डिंग ये बीएड की डिग्री मांगी जा रही है, तो चलिए मैं लेकर चलता हूँ इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। जी हाँ दोस्तों, बात हो रही है यहाँ पे उत्तर प्रदेश सरकार की। जी हाँ, उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने यह वैकेंसी निकाली है यहाँ पर, जहाँ पे करीब पंद्रह हज़ार वैकेंसी है। जी हाँ, मैं इनके अलग-अलग वैकेंसीज के अपडेट आपको यहाँ पे पहुंचाने जा रहा हूँ, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। हर वो पल की अपडेट जो कि आपके बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड जैसे अन्य राज्यों से भी कोई वैकेंसीज आती है तो हम आप तक अपडेट करते रहते हैं अपने इसी चैनल के माध्यम से। तो आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, इन सब का जो पीडीएफ है मैं आपको वहां पे शेयर करूंगा। जी हाँ, जो भी इसके सिलेबस को लेकर होगा, या जो भी इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का सिलेबस होगा, या जो भी इसके नंबर ऑफ वैकेंसीज के सीट के जिस भी सब्जेक्ट के जरिए निकाले गए हैं उनकी, तो ये तीनों पीडीएफ जो मैं आपको यहाँ पे शेयर करने जा रहा हूँ उस नोटिफिकेशन को, तो आप लोग टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको तीनों पीडीएफ मिल जाएंगे दोस्तों। चलिए दोस्तों लेकर चलते हैं इन सबके अपडेट पे। सबसे पहले तो उत्तर प्रदेश के इस ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं। बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पे हम आ चुके हैं Uttar Pradesh secondary education service selection board की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है दोस्तों। यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट संख्या देख सकते हैं, ये दो हज़ार इक्कीस का है। विज्ञापन जो है निकाला गया है दोस्तों पंद्रह मार्च, और जी हाँ दोस्तों ये वैकेंसी है एडवर्टाइजमेंट संख्या एक दो हज़ार इक्कीस जो कि टीजीटी के लिए है, और एडवर्टाइजमेंट नंबर दो दो हज़ार इक्कीस जो कि पीजीटी के लिए छात्रों के लिए है। सारा डिटेल आप यहाँ से भी डाउनलोड करके देख सकते हैं और क्लिक करके यहाँ पे सारे डिटेल चेक कर सकते हैं। चलिए मैं एक एक करके ये सारे डिटेल आपको अपडेट करता हूँ यहाँ से डाउनलोड करके। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट संख्या एक दो हज़ार इक्कीस का उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की तरफ से ये दोस्तों ये इसका ऑफिशियल अपडेट है, जहां पे आपको सबसे पहले तो डेट से आपको यहां पे रूबरू करा दूं। जी हाँ दोस्तों, आवेदन करने का जो प्र, प्रथम रजिस्ट्रेशन पार्ट है जो आपका, ये सोलह मार्च से शुरू हो जाएगा। आवेदन शुल्क जमा करने की तिथि भी सोलह मार्च से शुरू हो जाएगी, और जो आपका ऑनलाइन आवेदन जो पार्ट वन यानी कि रजिस्ट्रेशन करने का अंतिम तिथि है ग्यारह अप्रैल, लेकिन ऑनलाइन जो शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि तेरह अप्रैल तक दे दी गई है। लेकिन भाग दो जो है यानी कि जो रजिस्ट्रेशन टू करेंगे आप लोग, यहाँ पे पार्ट टू है ये इसका रजिस्ट्रेशन पार्ट, यहाँ पे उसको अंतिम तिथि पंद्रह अप्रैल दिया गया है। तो आपको क्या करना है, अभी थोड़ा दिन इंतजार करना है। सोलह मार्च से अपडेट होगा, इसका मतलब ये नहीं कि सोलह मार्च को जाके फॉर्म भर दीजिएगा।
पहले चीज़ों को देखिएगा कि कौ-, कौन सी सब्जेक्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं, आप एलिजिबल हैं या नहीं, फिर उसके बाद फॉर्म भरने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि साढ़े सात सौ रुपये फीस लग रहा है यहाँ पे, तो पैसा भी यहाँ पे महत्वपूर्ण है। जी हाँ दोस्तों, याद रखिएगा उत्तर प्रदेश के माध्यमिक शिक्षा और चयन बोर्ड की तरफ से ये विज्ञापन संख्या निकाली गई है दोस्तों। लगभग 12,603 पदों के लिए यहाँ पर विषयवार जो कि बालक और बालिकाओं संस्था हेतु यहाँ पे निकाले गए हैं, वहाँ पे कुछ आरक्षित सीटें भी दी गई हैं, लेकिन वो उत्तर प्रदेश की सरकार के छात्रों के लिए है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन इस वैकेंसीज को आवेदन करने के लिए आप भारत के नागरिक होने चाहिए, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, चाहे किसी भी स्टेट से हैं आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं इससे भी पोस्ट के लिए। दोस्तों आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहते हैं, यहाँ पे जो महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए हैं, ये 12,603 पदों के यहाँ वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट संख्या 1/2021 का बताया गया है। और दोस्तों 2596 जो पद निकाले गए हैं, ये वैकेंसी संख्या है 2/2020 का। इसका भी मैं विवरण दूंगा आपको अ-, अभी नेक्स्ट पार्ट में, तो इसको भी पूरा देख लीजिएगा। यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए हैं, इस निर्देश को आप यहाँ से क्लिक करके एक एक करके पढ़ भी सकते हैं। दोस्तों किसी भी आरक्षण का लाभ सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश के निवासी के लिए अनुमान्य होगा, आर्थिक रूप से कमजोर हो या फिर वो ओबीसी में हो या एससी एसटी में हो। ध्यान रखिएगा, भाषा संबंधी प्रश्न पत्र उसी भाषा में होंगे। यदि हिंदी का प्रश्न पत्र है तो हिंदी में, संस्कृत का है तो संस्कृत में होगा, अंग्रेजी का है तो अंग्रेजी में होगा और उर्दू का होगा तो वो उर्दू में ही होगा। जी हाँ दोस्तों, इस सभी बातों का ध्यान रखिएगा और विज्ञप्ति को पूरा अच्छे से पढ़ लीजिएगा जो भी यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। अब यहाँ पे जो भी अपडेट है यहाँ पे एक एक करके आप चेक कर सकते हैं। मैंने आपको सारा डिटेल यहाँ से बता दिया है, ऑनलाइन का आवेदन करने का डेट भी बता दिया है दोस्तों। यहाँ पे कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, उसके बाद फीस भुगतान यानी कि फीस का, अ, पेमेंट करेंगे आप यहाँ पे और फॉर्म को सबमिट कर देंगे। ये आपका प्रथम चरण है। प्रथम चरण में कैंडिडेट अपना रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, ये सारी प्रक्रियाएं यहाँ बताई गई हैं। द्वितीय चरण में आपको फीस सबमिट करना होगा और तीसरे चरण में दोस्तों यहाँ पे आपको जी हाँ अपना आवेदन शुल्क जमा करना होगा। जो भी कैंडिडेट यहाँ पे, अ, जनरल कैटेगरी से हैं, यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि सात सौ रुपये उनसे फीस लिया जा रहा है और पचास रुपये आपसे जी हाँ दोस्तों इंटरनेट चार्जेस जो भी ऑनलाइन प्रक्रियाओं को लेकर है वो ले रही है सरकार, यानी साढ़े सात सौ रुपये ले गई। तो जो भी अदर स्टेट से हैं वो भी आवेदन करेंगे तो वो जनरल कैटेगरी के तहत ही आवेदन करेंगे तो साढ़े सात सौ रुपये उनसे फीस लिया जाएगा। लेकिन जो छात्र यूपी से हैं उनके लिए साढ़े चार सौ जो कि ई डब्ल्यू एस में है, अन्य पिछड़ा वर्ग से हैं तो ओबीसी हैं तो ये, अ, साढ़े सात सौ, अनुसूचित जाति में है तो साढ़े चार सौ और अनुसूचित जनजाति में है तो ढाई सौ। तो ये आपका यहाँ पे अपडेट है दोस्तों, यहाँ पे फीस को लेकर। बाकी जो स्वतंत्रता संग्रामी के यहाँ आश्रित हैं उनको क्रमांक संख्या एक से पाँच में उल्लेखित है, यहाँ पे जाके उनको देख सकते हैं यहाँ से एक से पाँच तक के। और जो एक सर्विसमैन में वो भी एक से पाँच के मूल श्रेणी को देख सकते हैं। महिला वर्ग भी जो कि उत्तर प्रदेश से हैं उनके लिए भी यहाँ पे बातें बताई गई हैं।
खैर उनसे कोई यहाँ पे चार्ज मुझे लगता है नहीं लिया जाएगा। तीसरा चरण है दोस्तों फॉर्म सबमिशन का। फॉर्म सबमिशन में देखिए, ध्यान से सब कुछ सबमिट कीजिएगा, सारा डिटेल एक बार अपना चेक कर लीजिएगा। फोटो का साइज यहाँ पे पहले मेंशन कर दिया गया है, देख लीजिएगा, फोटो और सिग्नेचर का मेंशन किया गया है साइज यहाँ पे। और फोटो एवं हस्ताक्षर स्कैन किए हुए होने चाहिए, पाँच के बी से तीस के बी के बीच में होना चाहिए। रंगीन फोटो और वो भी आपका करेंट का फोटो भी होना चाहिए, यहाँ पे मांगा गया है। दोस्तों चश्मा पहन के फोटो मत खिंचाइएगा, अन्यथा रिजेक्ट कर दिया जाएगा फॉर्म आपका। स्पष्ट साफ साफ दिखना चाहिए, ये भी आपको मैं बता दूं पहले। आंखें अगर आपकी लाल या भूरी दिखाई दे रही हैं या ग्रे दिखाई दे रही हैं तो उस फोटो को यहाँ पे अमान्य माना जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। दोस्तों आयु सीमा की बात कर लें तो यहाँ पे एक जुलाई 2021 को 21 वर्ष कम से कम नहीं होने चाहिए आपकी आयु, यानी कि ग्रेजुएट हैं तो भाई 21 साल का कम से कम आपका एज होना चाहिए। जी हाँ, आपको बता देना चाहते हैं दोस्तों कि ये 12,603 पदों की यहाँ पे वैकेंसी है, जिसको कि अस यहाँ पे अशासकीय माध्यमिक विद्यालय के द्वारा चयन बोर्ड के द्वारा यहाँ पे निकाला गया है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो भी तिथि है मैंने आपको कंप्लीट बता दिया है। शैक्षणिक योग्यताओं के ऊपर चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। तो अध्यापक के किसी भी पद की नियुक्ति के लिए अभ्यर्थी को इंटरमीडिएट में, जी हाँ दोस्तों, अधीन यहाँ पर 1921 के अधीन बनाई गई जो नियमावली है उसमें आपको कंप्लीटली आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, और ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट में हो उसी सब्जेक्ट से आप फॉर्म भी अप्लाई करेंगे। मैं आपको वो सारे सब्जेक्ट दिखलाऊंगा, किस किस वैकेंसी में किस किस सब्जेक्ट में कितना वैकेंसी निकाला गया है। साथ ही साथ आपको मान्यता प्राप्त किसी भी इंस्टीट्यूट से दोस्तों बीएड की डिग्री भी होनी ज़रूरी है आपका। जी हाँ दोस्तों, और ये अंतिम तक तिथि तक संशोधित या परिवर्तित योग्य नहीं मानी जाएगी, ध्यान रखिएगा। वेतनमान जो है दोस्तों यहाँ पे आपका सेवन ग्रेड पे का होगा, यानी कि छियालीस सौ ग्रेड पे का यहाँ पे वेतनमान होगा। तो सैलरी काफ़ी अच्छी है, लगभग आपकी साठ से सत्तर हज़ार तक की सैलरी बन सकती है। लेकिन जो सैलरी यहाँ पे मेंशन किया गया है चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर यह एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक की सैलरी स्केल आपकी बनेगी। तो यानी लगभग स्टार्टिंग सैलरी लगभग आपके हाथों में साठ से सत्तर हज़ार रुपये तक की आ सकती है। छियालीस सौ का ग्रेड पे है तो एक अच्छा ग्रेड पे माना जाता है ये। दोस्तों यहाँ पे आरक्षण की बात करें तो सिर्फ उत्तर प्रदेश के निवासियों को ही आरक्षण का फायदा मिलेगा, अदर स्टेट से हैं तो आप यहाँ पे जी हाँ जनरल कैटेगरी में ही आप आवेदन करेंगे। ओके, तो ये सारे कैटेगरी देख लीजिएगा जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। भर्ती की प्रक्रियाएं हैं दोस्तों, यहाँ पे लिखित परीक्षा होगा पहले तो आपका एक यहाँ पे, उसके बाद दोस्तों समयावधि पर आपको यहाँ पे सारे जो पेपर हैं वो कंप्लीट करने होंगे। दो घंटे का समय दिया गया है। प्रश्न का प्रारूप जो है, स्वरूप जो है एमसीक्यूज़ का होगा, ठीक है, जैसा कि आपका होता है, एक क्वेश्चन होंगे और चार ऑप्शन होंगे उस तरह से। और प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक यानी कि जो भी तदर्थ शिक्षक हैं उनके लिए भी यहाँ पे ये सारे डिटेल है। स्नातक होना चाहिए आपका और आपका बीएड होना चाहिए, ये भी सारी डिटेल यहाँ पे मेंशन किए गए। जो भी तदर्थ प्रशिक्षित शिक्षक हैं स्नातक शिक्षकों के लिए तो उनकी अवधि को आधार सेवा आधारित करते हुए यहाँ पे 1.5 अंक और अधिनियत 30 अंक दिए जाएंगे। और जो भी यहाँ पे तदर्थ प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक हैं द्वारा लिखित परीक्षा में पाए गए प्राप्तांकों की सेवा आधारित जो है अभियार अभिभार अंक जोड़ दिए जाएंगे और जो कि किसी भी दशा में पूर्णांक 500 से अधिक अंक होंगे होंगे।
चयन हेतु आपका मेरिट निकाला जाएगा यहाँ पे, बिल्कुल यहाँ पे रिटन टेस्ट के आधार पे ही। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फाइनली आपका यहाँ पर चयन कर लिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे बता दें कि ये सारा डिटेल तो मैंने सब कुछ डिटेल में बता दिया है और बाकी ये पूरी डिटेल सत्ताईस पन्नों का है, तो इसको ज़रूर देखिएगा। जो भी उत्तर प्रदेश के निवासी हैं वो अपने इस फॉर्मेट में अपना कैट, कास्ट कैटेगरी बनवाएंगे। ये देख लीजिए, ये सारे यहाँ पे आपको अपडेट दिए गए हैं। जो अदर स्टेट्स हैं वो एज ए जनरल ही आवेदन यहाँ पे करेंगे। जो भी प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक हैं यहाँ पे, ये देख लीजिएगा कौन कौन से सब्जेक्ट में कितनी उनकी यहाँ पे टोटल वैकेंसी है, ये देख सकते हैं। यहाँ पे हिंदी में एक सौ सत्रह सौ बयालीस है, गणित के लिए अठारह सौ बाईस है। तो एक एक करके सारा डिटेल चेक कर लीजिएगा, यहाँ से आपको सारे डिटेल मिल जाएंगे। ग्यारह हज़ार एक सौ पंचानवे टोटल यहाँ वैकेंसी है। उसके अलावा दोस्तों सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे अगर और देखें वैकेंसी तो चौदह सौ आठ वैकेंसी यहाँ भी है, जो कि खंड सारणी दो के लिए है, तो ये ध्यान रखेंगे। यहाँ भी अलग अलग वैकेंसी है अलग अलग सब्जेक्ट को लेकर। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दें कि शैक्षणिक योग्यता के लिए जो भी छात्र बीएड कर रखे हैं वो ज़रूरी है यहाँ पे डिग्री के साथ साथ सभी में देख लीजिएगा, सभी सब्जेक्ट के लिए यहाँ पे उस सब्जेक्ट में अगर आपका डिग्री है, बैचलर डिग्री है, तो यहाँ पे उसमें बीएड भी होना अनिवार्य है आपका, ठीक है। अगर आपने पीएचडी के लिए अप्लाई किया है तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा प्रेफरेंस पहले मिल सकता है। जो भी छात्र बीएड और एमएड किए हैं उनके लिए भी कुछ कुछ पोस्ट हैं जिनके लिए यहाँ पे जो कि आपका जो डिग्री है वो कंप्लीट होना चाहिए, तो प्रेफरेंस उनको मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं, एक एक करके सारा डिटेल पढ़िएगा तो सारी चीज़ें समझ में आएंगी। दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये वरीयता दिया जाएगा, यहाँ पे जो है वरीयता यानी कि प्रेफरेंस दिया जाएगा अगर आपके बीएड के साथ साथ एमएड भी है तो। लेकिन अनिवार्य क्या है तो बीएड और उनके साथ साथ उस डिग्री में बैचलर डिग्री होना चाहिए। ये सारा डिटेल यहाँ पे हर सब्जेक्ट को लेकर दिया गया है, ठीक है दोस्तों। तो ये सारा डिटेल आप यहाँ से चेक कीजिएगा कौन कौन से सब्जेक्ट में यहाँ पे क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है। तो कम्प्लीटली मैंने तो सारा डिटेल आपको यहाँ पे बता दिया है। फिर भी अगर आप लोगों को कोई डाउट होता है तो आप आवेदन करने से पहले एक बार ज़रूर पूरा नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा अच्छे से, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये तो हो गई एडवर्टाइजमेंट संख्या एक दो हज़ार इक्कीस की, जो कि टीजीटी के लिए है, यानी कि टीचर ग्रेजुएट ट्रेनिंग को लेकर है। लेकिन यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग के लिए भी कुछ वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें कि आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है। यहाँ पे पच्चीस सौ छियानवे पदों की टोटल वैकेंसी है, इसको भी डाउनलोड कर लेता हूँ मैं आपके लिए। और इसको भी डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे सारा जो डिटेल है सामने निकल कर आएगा आपके। बिल्कुल ये देख सकते हैं, इसके लिए भी आप पंद्रह अप्रैल तक ही आवेदन करेंगे। बिल्कुल सेम डेट है यहाँ पे मेंशन किया गया, एक डेट ही दिया गया है। और यहाँ पे क्या है ना कि आपके जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, मैं नीचे आ जाता हूँ सबसे सीधे, बाकी सब कुछ क्वालिफिकेशन को लेकर, एज को लेकर यहाँ पे मेंशन किया गया है। मैं सीधे आपको यहाँ पे दिखला देना चाहता हूँ कि यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या है। तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन में बीएड के साथ साथ आपका एमएड भी होना चाहिए, ठीक है। ये बहुत सारे सब्जेक्ट में देख सक, देख सकेंगे आप लोग यहाँ पे, इस पेज को जरूर देख लीजिएगा। जिस सब्जेक्ट, सपोज मान लीजिए कि अंग्रेजी का देखना मुझे, ठीक है, तो अंग्रेजी के लिए जो छात्र आवेदन करेंगे वो बीएड होना चाहिए, एमएड होना चाहिए और पीएचडी भी होना चाहिए उनका, या किसी भी राष्ट्रीय स्तर पर खेलकूद प्रतियोगिता के राज्य स्तर पर यहाँ पे टीम के माध्यम से भाग लेने का प्रमाण पत्र उनके पास होना चाहिए। तो नियम के अनुसार अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेशीय अथवा किसी भी अन्यथा मान्य मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अंग्रेजी विषय में स्नातकोत्तर यानी कि एम एड, ठीक है, या ग्रेजुएट हैं आप तो पोस्ट ग्रेजुएट हैं आप तो किसी भी ट्रेनिंग कॉलेज से एल टी डिप्लोमा, किसी भी मान्यता प्राप्त कॉलेज से एजुकेशन में डिग्री यानी कि बीएड या डिप्लोमा बीएड होता है जो भी, ठीक, वो होना चाहिए। इंटरमीडिएट परीक्षा में आपका कला साहित्य या शिल्प में लखनऊ का आर्ट्स का ये मेंशन भी किया गया। तो ये मास्टर डिग्री वालों के लिए है यहाँ पे। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, बस आपको यहाँ पे इन सभी चीज़ों में जो है निपुणता होनी चाहिए, जैसे कि ड्राइविंग और पेंटिंग का ज्ञान होना चाहिए अंग्रेजी के लिए अप्लाई कर रहे तो। सॉरी ड्राइविंग नहीं, ड्राइंग है ये। अच्छा, कला भवन और शांति निकेतन का फाइनल आर्ट डिप्लोमा अथवा कलकत्ता के फाइनल ड्राइंग टीचरशिप परीक्षा आप लोगों से किसी का भी एक देना अनिवार्य है यहाँ पे दोस्तों। दोस्तों कला के लिए आप आवेदन कर रहे हैं तो यहाँ पे ये क्राइटेरिया दिया गया है। तो आप लोगों ने जो भी डिग्री कर रखी है यहाँ पे आपको सब कुछ मेंशन किया गया है कि इसमें आपका ये डिग्री क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो यहाँ से आप आगे चेक कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे अगर कंप्लीट बात कर लें दोस्तों तो टोटल बाईस सौ इक्यासी और तीन सौ चौदह ये टोटल मिला के यहाँ वैकेंसी है पच्चीस सौ छियानवे पदों की, जिसके लिए आप भी आवेदन कर सकते हो, जो कि मास्टर डिग्री भी कर रखें, एम एड भी कर रखें। ये उन सभी छात्रों के लिए है जो कि उत्तर प्रदेश से हैं और उनके लिए कैटेगरी कास्ट सर्टिफिकेट, प्रमाण पत्र वगैरह बनवाने का प्रारूप दिया गया है। तो इसी फॉर्मेट में आप अपना बनवाएंगे जो भी छात्र उत्तर प्रदेश से हैं। लेकिन जो छात्र अदर स्टेट से हैं, बिहार से हैं, झारखंड से हैं, बंगाल से हैं, कहीं से भी हैं, तो आप सिर्फ अपना जनरल कैटेगरी में ही आवेदन करेंगे और एज ए जनरल आप इसको यहाँ पे भाग लेंगे दोस्तों। यहाँ पे एग्जाम होगा दोस्तों, देखिएगा लिखित परीक्षा और इसका सीधा इंटरव्यू होगा, जिसमें कि 425 अंक का रिटन एग्जाम होगा और 50 अंक का आपका साक्षात्कार होगा। फिर उसके बाद 25 अंक का उत्तर प्रदेश के माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का नियम के अनुसार यहाँ पे दोस्तों बीएड और एमएड जो भी किसी भी राष्ट्रीय स्तर के खेलकूद प्रतियोगिता परीक्षा है उसमें भाग लिए हैं तो उसके व्यवस्था अनुसार आपको विशेष योग्यताएं होनी चाहिए। अगर आपके पास है तो उसका अंक भी आपको 25 के अंदर दिया जाएगा। ठीक है, तो 500 अंकों का ये पूरा कंप्लीट हो गया यहाँ पे, इसमें आपका मेरिट बनेगा दोस्तों। ठीक है, तो ये आपका भर्ती का प्रक्रिया हो गया। परीक्षा का केंद्र यूपी में ही होगा, इस बात का ध्यान रखेंगे। बहुत सारे अनुमंडलों पे, मंडल और प्रखंडों पे यहाँ पे इसके सेंटर दिए जाते हैं। तो ये सारा डिटेल है दोस्तों जो कि मैंने आपको बताया है यहाँ पे। इसमें भी आयु सीमा इक्कीस साल रखी गई है, तो आवेदन करने से पहले जरूर बताइएगा। पच्चीस सौ पंचानवे पदों की ये वैकेंसी है, जिसके लिए आपको यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है पीजीटी लिए, है ना, पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों मैंने सारा डिटेल आपको तो यहाँ पे एक एक करके बता दिया है, है ना, इसमें बड़ी और कोई चीज़ है नहीं। आप लोग इस वीडियो को देख सकते हैं और इसके नोटिफिकेशन मैंने टेलीग्राम पे शेयर भी कर दिया है, तो आप वहाँ से जाके टेलीग्राम से डाउनलोड भी कर सकते हैं। टेलीग्राम का जो लिंक है दोस्तों, आप हमारे चैनल पे जब जाएंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा दोस्तों। जी हाँ, टेलीग्राम पे जैसे ही आप जाएंगे तो आपको अबाउट वाले सेक्शन में जाएंगे आप और यहाँ से आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। तो पहले टेलीग्राम डाउनलोड कर लीजिएगा अपने मोबाइल में, देन आपको यहाँ से क्या करना है, ज्वाइन कर लेना है टेलीग्राम। तो टेलीग्राम पे मैंने इसका पीडीएफ भी साझा कर दिया है दोस्तों। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।